दोस्तो नमस्कार आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है एगरी मस्ती यूट्यूब चैनल पर और दोस्तो रोज के तरह आज एक और नए वीडियो लेक्चर के साथ मैं आप लोगों के सामने हाजिर हूँ और ये वीडियो लेक्चर है बीएस एगरी कल्चर फोर सेमेस्टर यह सिर्फेसली बूंदेल खन उनिवर्सिटी जहां सी वाले स्टुएंट्स के लिए पिरिन्सिपलस ओप फूद साइंस एंड हुमें निूट्रिशन का ठीक है यानि दोस्तो ये आपका पिरिन्सिपलस ओप फूद निूट्रिशन सब्सक्राइब करेंगे ठीक है यहां पर थमनिल पर 20 लिख कर दिखर आओगा लेकिन कोई गरांटी नहीं कि इससे ज्यादा भी हो सकता है लेकिन मैं इसका गरांटी करता हूं कि दस से ज्यादा ही प्रसन फसेंगे तो आप ऐसा करिए आप 20 मिनट 15 मिनट का टाइम निकाल करके इस वीडियो को देख लिजिए क्योंकि दोस्तों वीडियो बनाने बहुत मिनत लगती है तो आप लोग वीडियो कों तक जरूर देखा करिएगा आपके फायदे के लिए ही मैं सब्सक्राइब करिए और वीडियो को लाइक कर दिजिए अब दोस्तों सीधे चलते हैं प्रसनों का से शिला सुरू होता है और आप लोग बिल्कुल ध्यान लगा दिजिए फोन पे जिस तरह से रील देखने में ध्यान लगाते हैं और पहला प्रसने उतर प्रदेश में कई तो अब दोस्तों कहें गए जीनालेगरी कलचर का प्रसने नहीं अपका वुड साइंस का ही प्रसने ठीक है और आपको वीडियो में आगे आप आपके ऍशलेबसके प्रसने यह इस तरह के प्रस्न पूछे जा सकते हैं और मैं आपको दिखा दूं कि ये भी है फूड सा से पहले क्रिश्य विश्व विदाले के सब्सक्राइब नेशनल डेरी रिसर्च इंस्टिटूट इंडिया रही कहा है तो दोस्तों आपके पार्टिकुलर स्लेबस का प्रशन तो यहां पर जो आपका राश्टिय दुद्ध अनुसंधान संस्थान है और नेक्स्ट है पीसी सथी कोपरेटिव डैरी टरेशन योगलब स्थान जानि दोस्तों मुर्गी के अंडे का औस वजर लगभग होता है तो दोस्तों जो मुर्गी का अदे कषईपन गरम होता है यहाँ पोछा रहा है तो अवेट क्या होता है 해도 का है तो 55 ठीक है और दोस्तों नेक्स कषब किस ने दिया तो दोस्तों एंजाइम सब्द received काफ़ी सुंधर प्रस ने और इसको बार और पूछा जाता है और इंजाइम सब किस ने दिया तो यह कुहन नामक विग्यानी के दवारा दोड़े जाइब तो नेग्स्ट इसे रांती, स्थपना हुई तो जो एक मार्ख है, आपको बता दें एक संस्था बनाया गया है, जो कि मानक तय करता है कि आपके तेल में क्या होना चाहिए और इसका मुक्षालार नागपूर में थी थे और इसकी स्थापना कब हुय थी दोस्तो इसके स्थापना यानि एक मार्क पलग ऐख हो सधाफना या इन निटीन में चल्व में enjoy च्वस भी कहो वर्ल बल्ड मिल्डेइ किसे दिन को मना जाता है किसे धीन को स्विवरेट किया जाता है तो दोस्तो 20 प्लिषो दुद्ध दीवस एकुठू को मनाया जाता है ठीक है एक जौन को हर साल क्या होता है? 20 लुद्ध दीवस के रूप में मनाया जाता है और ऑर नेक्सट है भोजन में कीसे संक्तों कर्मीच movie से बच्चे अंध्यपन के शिकार होते हैं तो दूश्तो तो आख से समझें जितने भी बीमारी है यह mostly आपके बीटामिल यह के कमी से ही होते हैं और नेक्स्ट है आपका operation flood किस पर शुरू हुआ था तो दोस्तों operation flood was launched in the year तो यह 1970 में यह operation flood का शुरूआत हुआ था फर्स्टे स्टेज का और नेक्स्ट है राश्टिये dairy विकास बोड क अपना किया गया था और दोस्तों नेक्स्ट है दूद में मीठा जमाव का कारण है तो दूद में जो है मधुरित जमाव किसके कारण होता है तो यह बैसिलस सीरियस के कारण होता है ठीक है बैसिलस सीरियस के कारण क्या होता है स्वीट कडिंग इनी मिल्क ठीक है और नेक्स सेट है इसमें सबसे ज्यादा Мिल का परियोग किसके लिए करते हैं नाम लिखा हुआ लेकि चुली ये गरबरrickी को करने के लिए इसका वोग विसा ัते है टेस्ट करने के लिए लिग ब्रがर friendly का परियो ग्या जाइप करने के लिए आपने गया होगा क् studying देरी पर देखा हुआ यह गोल चकर के तरह मसीन रखा हुआ होता है उसमें हैंडल लगा होता है उसको घुमाया जाता है ऐसे करके तो क्या होता है वह गरवर विधी का टेस्ट होता है और गरवर विधी के द्वारा क्या किया जाता है फैट टेस्ट किया जाता है दूद में नेक्स्क्राइब केते हैं इसको साइनो कोवेलामीन कहते हैंג कि 70 कोवेलामीन जुगाली करनेवाले वार्ष वास्त्वीपर्भ में होते हैं उन्हाइब होता है मैं झाप घृतता है me निख रहेते हैं दूस्तों दूद में रजुनियक कमन का कारण कद दूद में किया होता है यह होता है यह और दूध का पीला रंग उध्पाधन का करण क्या है तू दूद में पीला रंग किसके कारण होता है तो स्जोडो मुनास शिन्ठेंस के कारण होता है ठीक है अगर मिली लिटर का बात करें अगर nut disappointment माल में एक आजर इमेल घी है उसका वजन कितना हो गा उसको तोलने पे वजन होता है सरी नौसो पूस रिखर मोगोऊ होता है ऑग को टौरा जाए मुशीन पर 되면 लेट नशीपर तो उसका ज़स often होगा ग्राम में वह होगा 930 ग्राम ठीक है और यह मान करके चलिए कि आप यह जो होता है एमेल होता है और केजी होता है बिल्कुल सेम नहीं होता है इसमें कुछ अंतर होता जैसे आपको यहां पर देखने को मिला अगर 1000 एमेल यानि एक लीटर घी को तौला जाए तो वह 930 ग्राम ही होगा और न या जरी नेक्स्टों इन डी और आई का स्थापना हवा इनि नेशनल डेरी क्रेशर्च इंसितूट का स्थापना कब हुआ दोस्तों का स्थापना संग चलें इक सॉत लिए ग्राइश के ःक रिच्छेस 돼 आपके सामने चार अप्सन है और पैंटो थेनिक एसीड निकोटीनिक एसीड और इसकोर्वी केसीड और इसके नीचे है उप्यूद्विक्षिट में से कुई नहीं और यहां पे पुछा जाने वशा में घुलन सील तो वसा में घुलन सील विटामिन कौन सी है तो आपका इस यह रोग के नाम बहुत खतरनाक रोग उतना खतरनाक ही इसका नाम है तो पढ़ने में थोड़ा गड़बड़ी हो जा रही है लेकिन आपको दिखी रहा होगा मवाइल स्क्रीन पर साफ साफ तो आप भी एक बढ़ पढ़ लीजिएगा ठीक है नेक्स्ट है निमनिकीती में से उपर उसके नीचे है उप्यूक्त सभी तो यह दोस्तों यह ओल आफ दिए उपफ जितने हैं यानि स्टेप्टो माइशिन टेटरसाइकलिन और एजी थ्रो माइशिन यह सभी क्या है यह एंटिबायोटिक्स है यानि परतिजय विकी हैं और नेक्स्ट है एनिमिया किसकी कम नामक विमारी होती है और नेक्स्ट है दूध पलंजर क्या है तो दोस्तों वाटिज मिल्क पलंजर तो यह आपका क्या है दूध नमूना उपकरण है यानि मिल्क सेंपलिंग एपरेटस है यानि जो दूध का पलंजर होता है वो दूध नमूना लेने में उसका उपकरण का यूज किया जाता है और नेक्स्ट है ऑस्टियो पोरोशिस बीमारी किसकी कमी के कारण होती है तो दोस तक में इसको ध्यान से पढ़िएगा ध्यान से देखिएगा मैं अभी तक आप से आपके सामने चिला रहा हूं अभी चिलाते चिलाते मैंने 35% तक मैं पहुंचा दिया आपको मैंने लेकिन अगर आप इन 35% को बढ़िया से सुने होंगे तो आपके लिए फायदे मंद होगा और मैं ऐसे ही रट्टा लगाता रहूंगा चिलाता रहूंगा तो मेरा भी मेहनत खराब हो जाएगा और आप लोग में अच्छी स्कोर नहीं कर पाएंगे दोस्तों क्योंकि बात ऐसा कि यह जो पेपर सुलूशन मैंने लाया है यह जो प्रीविया सेर का पेपर है यह आप कीशलेवख पेपर है यह जो आपकाओं मैंने देखा तो आपका चल्यक सेम था और उसी सेवासे का यह प्रशनपतर है ठीक है भले आपके इंडिविजुली बात करें तो आपके इंविश्टी का पेपर नहीं हो लेकिन यह 100% आपका सलेवस कहीं पेपर है मैं आप लोगों से बार-बार रिक्वेस्ट करना हो कि इस वीडियो कौन तक जरूर देखिएगा तभी मेरा मेहनत सब पहलो पाएगा और तभी आप लोग परिच्छा में सही स्कोर कर पाओगे और नेक्स्ट है विसको मीटर मापता है यह गढ़ापन मापता है ठीक है क्या म इंसी होता है मतलब ना के बराबर होता है और नेक्स्ट है फास्फेट परिक्षन संभनी थै किसे संबनी थै तो फास्फेट एज इंजाइम से संबनीथ है ठीक है देखती जाहिएगा जटजट से और नेक्स्ट है इस इस A.I. का स्थापना हुआ यानि food safety और उस्टेंड पर अम्लता होता है तो दोस्तो ताजे गाये में गाये के दूद्ह इसे होते हैं अम्लता कितना होता है वह होते है जीरो पाइंट वन्फश्य स्टाथ या इसे और एक टाजे दूद् bå मैं अम्लता होती है कितना yesterday पूछा जाता है और नेक्स्ट है एंडी डीवी इस्थित्त है तो दोस्टों डीवी कहा सित्थ है यानि नेशनल डेरी डेवलोप्मेंट बोर्ड का अनंद गुजरात में स्थित है कहां पे अनंद गुजरात में स्थित है और अनंद के नाम से ही अमूल मिल्क यूनियल लिमिटेड है जिसको हम लोग अमूल कहते हैं ठीक है अनंद मिल्क यूनियल लिमिटेड अनंद के नाम से ही है जिसको हम लोग सौट में अमूल कहते है और नेक्स है गरबर सेंट्रिफ्यूज मशीन की गती होती है तो दोस्तों वहीं करबर मशीन जिसको घुमा जाता है दूद में फैट मापने के लिए उसकी गती कितीनी होती है तो 1100 rpm ठीक है 1100 rpm और नेक्स है अब बीटामिन एच को खाले स्थान भी कहते हैं तो दोस्तों बी तोफ्सके स्थापना हुई थी तो यह उने सोचब के स्थफना हुई थी और नेक्स्ट है इसकर्वी बीमारी किसकी कमी के कारण होती है तो दोस्तों इसकर्वी बीमारी जो होता है वो विटामिन C की कमी के कारण होता है किसके कारण विटामिन C के कमी के कारण इसकर्वी बीमारी होता है और आपको बता दे कि विटामिन C को वेगानिक भासा में इसक सब्सक्राइब सबसे पहले किसने दिया दुए वर्ड हर्मोन वास क्वाइंड वाइं तो यह इस टार्लिंग नामक विग्यानिक जिन्होंने हर्मोन सब्द को दिया था और आपको पता है यह पूरा यह आपका बोडी जो है यह हर्मोन का सिक्रेशन के कारण ही आपके दिमाग में सुचने की चमता या फिर आप जो भी सोचते हो सब आहर्मोन के ही खेला होता है तो यह हर्मोन सब्द का बात करें तो इसका सबसे पहले इसको किस ने उसकिया था तो इसको सबसे पहले स्टार्लिंग नामक विज्ञानिक ने उसको याद कर लिजेगा और नेक्स्ट है जल में घुलनसील बिटामिन कौन है आपसे पूछा जा रहा है यहाँ पे जैसे मैं आपको बता दूँ जो वसा में घुलनसील बिटामिन होता है कुछ और कुछ जल में घुलनसील बिटामिन होता है सबसे पहले मैं पताता हूँ वसा में घुलनसील बिटामिन कौन सी है तो ए डी और के यह चार विटामिन्स है यह आपके वसा में घुलनसील है ठीक है और इसके अलावा जितने भी विटामिन्स हैं आपका C हो गया F हो गया एच हो गया फिर जो भी हो गया भी हो गया यह सभी के सभी पानी में घुलनसील यानि जल में घुलनसील बिटामिन होते हैं और यह जो चार बीटामिन है बीटामिन A,D,E के या फिए वसा में घुलनशील होते हैं और दूस्ते नेक्स्ट है जर्षी गाय के दूद का क्वाथनांग होता है क्वाथनांग सोदस्मलल एक साथ दिग्री सेंटीक्रेड होता है और जर्शी गाय का यहां पूछा गया है तो जर्शी गाय का जो दूद का वाइलिंग पॉइंट है या क्वाथनांग है वह 100 दूसमलब एक साथ है ठीक है नेक्स्ट है 100 दूसमलब एक साथ दिग्री सेंटीग्रेड में है यहां पर आप लोग इसका ध्यान रखेएगा फरन हाइड नहीं है यहां पर नेक्स्ट है दूद में प्रोटीन किसके रूप में पाई जाती है तो दोस्तों जो दूद में प्रोटीन होता है वह कोलाइड के सब सबसे पहले किस ने दिया तो दोस्तों वित IRA के रखेले का फंक नवक तीन अपसन है जो जेन के रटीन यह तो बिल्कुल नहीं होते जो दूद का प्रोटीन होता है वो गलोबी लीन होता है इसको याद कर लिजेगा कि काफी इंपोर्टेंट प्रशन है और मैं रट्टा मार रहा हूं चिला रहा हूं भूक रहा हूं आपके सामने तो आपका भी क्याराहं द्यक्ति की है कि आप लोग इसको जाएगे परना मैं चीलाता रहूंगा और उधर मौझ लेते रहेंगे खीड़ समस्या हो जाएगी और ने नेग्स दोस्तों आपका भारत वर्स 2020 में यानि 2020 में भारत में कूल मिल्क प्रोडक्षन कितना था यानि कूल दूध का उत्पातन कितना हुआ था तो यह एक इसमें मिल्यों टर्न हुआ था कितना पाय जाता है ठीक है और 57 नमबर प्रश्ण एस एन एफ का आप एकशिक घनत होता है तो दोस्तों सॉलिट नोट फैड का जो आपका एकशिक घनत होता है एस्पेसिक ग्रेविटी होती है वह आपका होता है यानि एक दुसमलोव 616 होता है किसका एसे नेफ का आप एकशिक घनत हो और नेक्स्ट है आपका 58 नमबर प्रश्ण हर्मोन सब्द की उत्पती होई तो दोस्तों हर्मोन सब्द जो है इसकी उत्पती आपका ग्रीक भासागे सब्द से होई किसके भासा किसके से ग्रीक प्रश्ण होई और नेक्स है अंडा में प्रोटीन की मातरा तो दोस्तों जो अंडा में प्रोटीन की मातरा होती है वह ग्यारा दसमलोव 8 प्रतिशत होती है लगभग में और आपके आपसे पूछा जाए और वहाँ पे 11.8 लिखा हुआ मिले तो आप आक बंद करकर उसको दिएगा और आपने देखा होगा सुना भी होगा कि अंडे में प्रोटीन काफी ज्यादा मातरम पाई जाती है और तो देख भी सकते हैं ग्यारा दोस्मलवार्ट प्रतिसत प्रोटीन अंडा में पाई जाती है इसको याद के लिजेगा और खूब रेल के अंडा खाईए प्रशनों को भी ध्यान से देखते रहिएगा और नेक्स्ट है रुमंथी पशु के अमाशे के प्रथम भाग को कहते हैं तो दोस्तों रुमंथी पशु के अमाशे के जो फर्स्ट कंपार्टमेंट होता है इसको क्या कहते है रूमेन कहते हैं और नेक्स्ट है आपका तो य को भी स्टुडेंट्स यहां तक देख रहे हैं उनको तहई दिल से धन्यवाद मिलते हैं कि शेकली वीडियों तब तक के लिए आप सभी का एक वाफिट से बहुत-बहुत धन्यवाद नमस्कार